हर वक्त गोपी बहु गोपी बहु करने वाली कोकिला मोदी के प्रतिष्ठित किरदार को हर टीवी सितारा जानता है और मानता भी है जिसके किरदार में टीवी इंडस्ट्री की दिगज अधाकारा रूपल पटेल ने अपनी भारी भरकम डायलोग बाजी और कड़क रंग रूप से फर्श से लेकर अर्श तक के मुकाम को हासल किया था लेकिन दोस्तों साथ निभाना साथिया सीरियल से घर घर में कोकिला मोधी बन कर प्रसिद्ध होने वाली अभिरेतरी रूपल पटेल के बारे में तो आप सब जानते हैं पर क्या आप जानते हैं कि इन्होंने किस तरह से टीवी इंडस्ट्री में फर्श से लेकर अर्श तक के मुकाम को हासल किया है कैसी रही है इनकी फर्श से लेकर अर्श तक की कहानी इसी बात की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं पर उससे पहले इस वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें साथ निभाना साथिया सीरियल में कोकिला मोधी बनने वाली अदकारा रूपल पटेल का जन्म एक जन्वरी 1975 को मुंबई में हुआ था और यहीं से इन्होंने अपनी एजुकेशन कम्प्लीट की है लेकिन अगर बात करें इनके स्ट्रगल दौर के बारे में तो हम बता दें कि इनके बच्पन से ही एक्टिंग में रुची थी और इसलिए साल 1985 में नौ साल की कम उमर में इन्होंने अपना बॉलिवूड करियर शुरू कर दिया था पर किसी मुद्दे को लेकर फिल्म के मेकर ने इनके सारे सीन्स काट दिये थे फिर इसी दौरान इन्होंने बहुत सारी बॉलिवूड फिल्मों में काम किया और उन फिल्मों में भी इनका सिक्कन नहीं जमा यहां तक कि इन्होंने सन 1994 से लेकर 1996 तक चले सीरियल चंदरकांता में भी काम किया मगर इस शो में भी इन्हें कुछ खास पहचान नहीं मिली इसके बाद इन्होंने अभिने में सुधार करना शुरू किया जिसके लिए इन्होंने अपनी ग्रैजुएशन करके साथ साथ मुंबई के नेशनल स्कूल अफ ड्रामा में भी हिस्सा लिया हलाकि इसी बीच इन्होंने पूरा मन बना लिया था कि ये अब फिल्म में नहीं बलकि छोटे परदे पर ही काम करेंगी जिसके चलते साल 2001 में इन्होंने बिल्कुल फ्रेश स्टार्ट अप करते हुए स्टार प्लस के सीरियल शगुन में अपनी एक्टिंग का प्रदर्शन किया जिसकी वज़े से इन्हें काफी लोग उस वक्त पहचानने लगे थे साल 2004 तक चलने वाले इस शो में इन्हें छोटे परदे पर थोड़ी बहुत पहचान मिल गई थी जिसके बाद इन्होंने फिर से टीवी सीरियल जाने क्या बात हुई में काम किया और यहां भी इनकी एक्टिंग की तारीफ हुई थी हलकी साल 2010 में स्टार प्लस के सीरियल साथ निभाना साथिया आया जिसमें ये कोकिला मोदी का किरदार निभा कर आज तक ओडियन्स की जान बनी हुई है इन्होंने साथ साल तक कोकिला बन कर लोगों के दिलों पर राज किया इस शो के खत्म होने के बाद भी मन मोहिनी ये रिश्टे है प्यार के और फिर से साथ निभाना साथिया सीजन टू में अपने कड़क डायलॉग बाजी से सब का दिल जीत लिया जिससे इन्हें यकीन हो गया कि ये पूरे 30 साल की एक्टिंग करियर में अब जाकर अपने फर्ष से अरश तक के मुकाम को हासल कर पाई है और ये फिलहाल तेरा मेरा साथ रहे सीरियल में मिथिला मोदी बन कर लोगों को फिर से इंटरेंण कर रही है लेकिन अगर बात करें इनके निजी जिन्दगी के बारे में तो हम बता दें कि इन्होंने टीवी के ही जाने माने आक्टर राधा कृष्ण दत से बहुत साल पहले शादी की थी जिनसे इन्हें एक प्यारा सा बेटा भी है पर ये अभी दोनों के साथ लाइम लाइट में नही कहना है आप अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की तमाम वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें